Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आखिर पचास percent private seat on government fees वाला मैटर Supreme Court में पहुंच ही गया। ये केस आठ अगस्त बाईस को फाइल किया गया था और तीस अगस्त को वेरीफाई हुआ था और इसकी हियरिंग आज पाँच सितंबर बाईस को थी। ये केस वेस्ट बंगाल के आसी association of health sciences institutions द्वारा एन एम सी के पचास परसेंट रूल के अगेंस्ट फाइल किया गया है। केस की हियरिंग के दौरान पिटिशनर के एडवोकेट द्वारा वो सारी दलीलें दी गई जो हर बार हर एक कोर्ट में fees के रिगार्डिंग private कॉलेजेस द्वारा दी जाती हैं, जैसे कि college no profit loss no profit no loss पर चलते हैं, कॉलेज की fees है वो fees फिक्सेशन कमेटी द्वारा तय की जाती है। तो इस प्रकार की दलीलें दी गई। इसमें जो केरला हाई कोर्ट के केस का डिसीजन था वो भी इसमें बताया गया था और इस एन एम सी के रूल के इस एन एम सी के रूल को नियम के खिलाफ बताया है। Supreme Court के ऑनरेबल जस्टिस जो हमेशा नीट के केसेज की हियरिंग करते हैं, डी वाई चंद्रचूड़ सिंह और ऑनरेबल जस्टिस हेमा कोहली ने इस विषय पर एन एम सी को नोटिस जारी किया है और दो वीक में अपना पक्ष रखने को कहा है। पिटिशनर एडवोकेट ने यह भी कहा कि अभी admission प्रोसेस स्टार्ट होने वाला है और इस कारण इस मैटर को जल्दी निपटाने की जरूरत है। इस पर बेंच ने यह साफ कर दिया है कि इस प्रकार के मैटर की हियरिंग में समय लगता है और अभी जो Next hearing date रखी गई है वो तेईस सितंबर बाईस रखी गई है, यानी कि ये केस अभी तेईस सितंबर बाईस को सुना जाएगा। तो बच्चों, जहां तक मेरा व्यू है, ये एन एम सी वाला रूल इस साल तो लागू होने की उम्मीद नहीं है। मैं आपको झूठी दिलासा नहीं दूंगा क्योंकि एक बार केस Supreme Court में पहुंच जाता है तो उसमें काफी समय लगता है। अभी देखिए ने ई डब्ल्यू एस वाले केस को पूरा डेढ़ साल हो गया है, एज का केस तीन साल से फाइनल हुआ था, एडिशनल बायो वाला केस चल ही रहा है। तो हम ये नहीं सोच सकते कि इस साल ये लागू हो सकता है और स्टेट government ने भी इसके रिगार्डिंग कोई कठोर कदम नहीं उठाए हैं। केरला हाई कोर्ट ने केरला में लागू करने से पहले ही मना कर दिया है। मद्रास हाई कोर्ट का डिसीजन अभी एन एम सी के फेवर में आता है तो Supreme Court का ही डिसीजन मान्य होगा। इस केस के रिगार्डिंग Supreme Court का डिसीजन इतना जल्दी आएगा नहीं और पी जी की counseling पर स्टे देने से Supreme Court ने पहले ही मना कर दिया है। तो कुल मिलाकर वीडियो के अंत में निष्कर्ष यही निकलता है कि इस साल के लिए ये लागू होना मुश्किल ही नहीं, बहुत मुश्किल नजर आ रहा है। अभी देखते हैं एक दो दिन में मद्रास हाई कोर्ट का डिसीजन क्या आता है और फिर Supreme Court का क्या डिसीजन रहता है। तो जैसे ही इसका डिसीजन होगा, जो आगे इसके बारे में नेक्स्ट अपडेट होगी, मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।